हेलो दोस्तों, welcome to my channel Vicky Creation. मैं आपका अपना दोस्त विकी। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बॉलीवुड की न्यू मूवी कैश के बारे में। Friends, Cash Disney plus Hotstar पर कल रिलीज कर दी गई है, जिसके लीड रोल में आपको अमोल पारासर, गुलशन ग्रोवर देखने को मिलते हैं। फ्रेंड्स, इस मूवी के डायरेक्टर है ऋषभ सेठ, जो कि नोटबंदी की कहानी एक बार फिर से लेके आए हैं। दोस्तों, यही वजह है कि फिल्म की कहानी है वो एकदम से अलग है। दोस्तों, ये इसकी कहानी 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी पर आधारित है और इसके साथ साथ में आपको अमोल पारासर फिल्म में किस तरह से अपना स्टार्टअप शुरू करने का विचार करते हैं वो सब कुछ दिखाया जाता है। दोस्तों, फिल्म डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज हुई है, जिसको केस में दोस्तों कॉमेडी और सस्पेंस के अलावा इसमें आपको रोमांस भी देखने को मिलता है, क्योंकि दोस्तों फिल्म में अमोल और स्मृति कालरा की केमिस्ट्री खूब कमाल की लगती है। दरअसल दोस्तों फिल्म में अमोल पारासर एक सीईओ के किरदार में नजर आ रहे हैं, जिसके दिमाग में हमेशा ही बिजनेस का आइडिया चलता है। इससे पहले कि वो कुछ करे दोस्तों नोटबंदी हो जाती है, तो इससे वो अपना जो सपना था वो टूट जाता है, लेकिन उस नोटबंदी में भी वो अब कुछ अवसर और ढूंढने लगते हैं। दोस्तों, इसके बाद वो नोटबंदी में अपना एक स्टार्टअप शुरू करते हैं, जिसमें वो पुराने नोटों को बदलने का काम शुरू कर देते हैं। दोस्तों, फिल्म में अमोल पारासर के किरदार का नाम है अरमान गुलाटी। जैसा कि दोस्तों फिल्म देखने पर आपको पता चल जाएगा कि नोट बदलने के वो सभी स्टार्स किस तरह से भागदौड़ करते हैं और आपको नजर भी आते हैं। हालांकि दोस्तों इस बीच में उनकी पुलिस की एंट्री हो जाती है और अरमान गुलाटी का पूरा गेम खराब हो जाता है, लेकिन इस पूरे गेम में होने वाली हर एक चीज़ में आपको सस्पेंस के रूप में दिखाया जाता है। और दोस्तों इंडियन मार्केट में देखते हुए ऋषभ सेठ ने हीरो हीरोइन के बीच में जो लव ट्रायंगल दिखाया गया है वो भी कमाल का देखने को मिलता है। दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इसमें कहीं कोई कमजोरी नजर आएगी। दूसरे आप में ऐसी कहानी वाली हर पहली फिल्म है जो नोटबंदी के साथ साथ में आपको सिल्वर स्क्रीन पर आपको कॉमेडी भी दिखा रही है और सस्पेंस भी दिखा रही है, और नोटबंदी के दौरान लोगों को कितनी परेशानियों का सामना करता है वो भी कुछ आपको कॉमेडी के साथ में दिखाया जाता है। दोस्तों, इसमें एक दो ऑप्शन है, एक था गंभीर और दूसरा है कॉमेडी। फिल्म में दोनों चीज़ों दोनों चीज़ों को पूरी तरह एक साथ में लेकर चलता है डायरेक्टर। ये एक लड़के के संघर्ष के इर्द गिर्द घूमती है, लेकिन सेकंड हाफ में फिल्म एकदम पलट जाती है, जब दोस्तों बाहुबली यानी गुलशन ग्रोवर अपने पैसे वापस मांगने लगते हैं और सभी सितारे पुलिस से बचने के लिए भागदौड़ करना शुरू कर देते हैं। हालांकि दोस्तों बीच बीच में कई बार फिल्म की कहानी उधर उधर जा, जाती है, लेकिन बोर होने से पहले ये जरूर आपको वापस लेके अपने ट्रैक पर आ जाती है। तो दोस्तों एक बार इस मूवी को आप जरूर देख सकते हो। छोटी मूवी होने की वजह से कुछ लोग इस मूवी को देखना पसंद नहीं करेंगे कि अब क्या पता कैसी इसकी स्टोरी होगी, क्या है इसका, लेकिन दोस्तों इतनी कमाल की स्टोरी है जो आपको कॉमेडी के साथ साथ में भरपूर सस्पेंस देखने को मिलता है। दोस्तों जिस मूवी में अगर सस्पेंस हो तो उसे देखने के लिए आदमी आगे बढ़ता रहता है। तो दोस्तों इस मूवी में आपको सस्पेंस भी देखने को मिलेगा, एक सोशल मैसेज भी देखने को मिलेगा और कॉमेडी भी देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स एक बार इस मूवी को आप जरूर देख सकते हो, कमाल की मूवी है। आज के लिए बस इतना ही, आगे जो नया अपडेट होगा मैं आपको जरूर बताऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार और दोस्तों चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद, thank you.